जिला हमीरपुर में अन्य क्षेत्रों से 15 मार्च के बाद विदेश यात्रा, बाहरी राज्यों अथवा बाहरी जिलों से आए सभी लोगों की स्क्रीनिंग के लिए भी एक्टिव केस फाइंडिंग अभियान पंचायत स्तर पर शुरू किया गया है। इसके लिए कुल 509 टीमें गठित की गई हैं, जिनमें स्वास्थ्य ब्लॉक बड़सर में 106, भोरंज में एक सौ अड़तीस, गलोड़ में अड़सठ, नदौन में तिहत्तर, सुजानपुर में तिरसठ, टौणी देवी में 50 और शहरी क्षेत्र में 11 टीमें लगाई गई हैं। उपायुक्त हरिकेश मीणा ने बताया कि जिला में ऐसे लगभग तेरह हजार परिवारों की स्क्रीनिंग की जाएगी और यदि किसी में कोविड 19 से संबंधित लक्षण पाए जाते हैं तो उनका नमूना जांच के लिए भेजा जाएगा। इन टीमों द्वारा अभी तक सात हजार तीन सौ सैंतालीस लोगों की स्क्रीनिंग की जा चुकी है, जिनमें 7,301 बाहरी राज्यों या जिलों से तथा 46 लोग विदेशों से यात्रा करने के उपरांत इस अवधि में हमीरपुर जिला में लौटे हैं। यह सभी लोग घर पर ही संगरोध की अवधि पूर्ण कर चुके हैं। उन्होंने यह भी बताया कि बाहर से लौटे लोगों की जानकारी के बारे में पंचायतों से प्रमाण पत्र भी लिया जा रहा है। इसके बाद यदि कोई व्यक्ति कहीं भी अवैध या असामान्य ढंग से प्रविष्ट पाया गया तो उसके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पीएलटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।